आज की वीडियो मेरी गुलाब के उपर है गमले में धेर सारे गुलाब के लिए किस तरह से के यह की जाए उसके उपर है इस गुलाब के प्लाइंट में वह सारे गुलाब खिले हैं अब यह सूखने पर भी आगए है कुछ जड़ रहे हैं मैंने सोचा इसमें पहले वीडियो बना ली जाए उसे पहले तो ये जो घास फूस है गंबले में हुगाती है उसको साफ कर देख लेगा पानी तब ही डालें जब एक इंच उंगली डालके देख लें अगर सुखी है मट्टी तो डालें ज्यादा पानी से पत्तियां पीली पढ़के गिरने लगती है और हफते में कम से कम एक बार इसकी गुड़ाई जरूर करें जिससे जड़ों को ऑक्सिजन मिल सके मट्टी भुरभुरी होनी चाहिए ताकि जड़ों को फैलने की जगा मिलें हर पंद्रा दिन में बदल बदल कर खात दे कि जिस तरह हमको बदल बदल के खाना है अच्छा लगता है उसी तरह से प्लाइन को भी बदल बदल के अगर आप पर्टिलाइजर देंगे तो उसको सारे पोशक तत्व मिल जाएंगे और सबसे जरूरी चीज है वो है सनलाइट गुलाब को पूरे दिन की सनलाइट चाहिए सुबा से लेकर शाम पांच बज़े तक जब तक सूरज जाएगा इसको फुल सनलाइट चाहिए पूल सनलाइट में रखना चाहिए इसकी केहर भी अलग और प्लांट से अलग होनी चाहिए इसको सनलाइट पूरे दिन की चाहिए दूसरे प्लांट में तो किसी को दो घंटे किसी को सुभा की हलकी धूप चाहिए लेकिन गुलाब को पूरे दिन की धूप चाहिए अगर पूरे दिन की धूप इसको मिलती है तो इसी तरह से फ्लावरिंग करेगा मेरे गाडन में और भी गुलाब है कि देखो देखे बड़े बड़े लाप एप इसकी बड़े कितनी बड़ी नेचरे पक्रॉप आप लगों को अगर अच्छे लगे हैं तो मेरे यडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर आप मेरे चैनल पे नएए तो सब्क्राइब क कि अपकर सुनी कुछने कि अब चाफ दो फ्यूग प्यापने कर दो भाले रहे सुनी कि अभमाना चभाने कि तो अबाई दो बाई बाले भी और आधने के अब खाये कि अबाले को दो अबें जाकुछ लाबें हाई हैं